हाई ओगेश हाओ यू फाइन सर्ट कैसे हैं आप बस बड़े सर्ट तो घर पे हैं इस समय यह सर्ट चाले सेवन असी बैंगलोर यह सर्ट 26 की रिपोर्टिंग यह सर्ट 275 की रिपोर्टिंग और फाइनली 168 गॉट सेलेक्टेड हां यह सर्ट फिचल में भी ठीक थाग आउट कर दिया अराउंड 150 PFT में आउट हुए हां रेस्ट गॉट इन जीडी यह सर्ट राइट तो रही चलिए बेसिक डिटेल जो भी ही है तो डिसकस अबाट इस् भी की बिलेज लाइफ वरस शिटीले फार यह सर्ट चलिए ताप बिसकली फ़आ यह बता है कि गॉटं से करते हैं कि सहर से डिसर गाउं दॉट में है यह सर शूरत गुजराथ सूरत तो सूरत तो सिटी भी है बट सूरत से आउटर में गाउं भी हो गया इन्साइट सर बहुत अंदर जाये तो गाउं है जे जे एक्शली में सूरत सिटी में ही गया हूं यहां पे ज्यादा बिजनेस होते हैं जो है किराना बगैरा के इस तरह के तो उसे एरिया में एक बार जाने को हुआ मेरे को एंड रुकने का मौका मेरे को हां मिला सुरस सिटी में डेवलेमेंट तो काफी अच्छा आपके यह उसमें कोई कुशन मार्क नहीं है इस बार बारी जब मैं गया था तो साल बारिस काफी कम हुई थी जाकली बड़ जैसे कि आप बता रहें इस साल की बारिस बहुत जाता रहें चलिए नौ तो कुशन की थोड़ी सी डिटेलिंग में आपके विशे में जानना चाहूंगा सबसे पहले अपनी कॉलिफेकेशन कुछ अपने व सुनाई दे रहा है तो आप बैसिकली एंपी से गुजराश सिफ्ट हुए है क्योंकि भासा इतनी क्लियर कट अपने यहां वाली लग रही थी तो आई थाट दाट कि हां तो पिता जी क्या करते हैं आपके पापा पहले कुली थे फिर उनको एक ओनर ने शॉप दे दी अब ट्रावलिंग का बिजनेस कर रहे हैं चलिए बहुत बड़ी है मतलब पापा का जीवन में कह सकता हूं कि जो है जीरो से हीरो वाला है यह सही कुछ सर आइट्स रिली इंस्पाइरिंग तो कब सिफ्ट हुए फाइनली पापा वहां पर आपके सब्सक्राइब तो मदाइब एंपी से पापा जो है सिफ्ट हुए सूरत रहे और सूरत में ही जो है उन्हें सौप गैरा मिली देनी स्टाटर्ट ट्रेबल का प्रोग्राम एन और इक्जाक्ली हां नहीं सर पहले तो कुली का काम किया स्टीशन पर फिर वहीं सोते थे वहीं अंकल ने उनको देखा उनको रेंट में एक शौप दे दी वहीं से पापा ने ट्रावलिंग का शुरू किया तो पापा पढ़ाई लिखाई ठीक ठाक किये थे सर एक आसे क्या पास हैं इस एध स सब्सक्राश्रीं का का मत. नहीं सिक लिए होगत वो तो एक portal पर जाके काम करना होता है तो उन्हेंने सीख लिया होगा हाँ सर वही सीखे फिर हमें भी आ गया धिमेदी में computer उनको देखके तो आप लोग सब support करते हैं पापा को मैं पापा भाई तो आपके भाई बहन जो है आपसे बड़े हैं बच्छा की छोटे हैं संगर में जब से सब बड़े हैं एक तरीके वह मनसे क्या कर रहें बकी लोग आपके दो बड़ी सिस्टर हैं बाकी दो भाईया हैं उन्होंने भी जादा पड़े नहीं ट्वेल्ट पास से दोनों साइन्स कॉमर्स में यहां सर डायमंड का काम अच्छा है तो डायमंड में किसी को भी जॉब मिल जाती आसानी से एक डायमंड में दूसरे भाई अपा का जीवन तो काफी संगर स्पून रहा होगा योगेश विकेज बच्चे हैं चोटे-चोटे जब सब की पढ़ाई लिखाई बड़ी मेहनत की होगे उन्होंने जीवन में मैं मैं हैसूस कर सकता हूं इस बात को कि असर उन्होंने हम सब को इंटरनेशनल स्कूल में पढ़ा है फीज एफोर्ड नहीं होती थी बट फिर भी पढ़ा है क्या वाथ है क्या वाथ है तो बिसिकली कब दिमाग में आई इंडियाने एफोर्स और कैसे डिफेंस का कारवा आपका योगेश शुरूआ विकर जादा लोगों के अंदर वो रहता है कीडा टेन प्लस टू हुआ चलो कहीने कहीं लग जाते हैं तो आप कैसे यह सपना पाल पाए कैसे शुरूआत हुए कुछ बताएं इसके विसे में इसकेंड टाइम हो गया लास्ट यहीं दिया था दोजार एक्टिस फिर में वहां एनस्वी के लिए गया वाइसे विशा का पटनम इसी महीने ऑगस्ट में गया और कॉंफरेंस आउट हो गया वहां से तो जे में का भी ग्जाम दिया था अपने योगेश जे नहीं दिया था क्यों नहीं दिया कि अंडिया का सबना था ने दर्स ओके बट आपको यह भी तो पता ही रहा होगा कि टेन प्लस टू आर्मी टीए सो या ने भी टीए सो दोनों डारेक्ट एससस भी जो है वो जे के आधार पे ही मिलेंगे इस बात की जनकारी थी आपको सर वो थी बट मेरी कैमिस्ट्री बहुत वीक थी साइंस में उसी वज़े से फिर जी टार्गेट नहीं किया चलो ठीक है कोई इस बार का इंडिया पियर किये क्या आपका वो लास्ट था में यह जाउट हो गया कोरोना की वज़े से एक अटेम्ट वैसे चला गया था osoback जीजीजी में Eg mp2 Como अटेम्ट मतलब नई ब्ड़जार 20 में एक साथ करा आइगे था ना इकजाम बच्चा 2020 12th पास और वह अप्रिल वाला टेम्ट हुआ नहीं सप्टेंबर वाला सिधा हो गया सप्टेंबर वाला बेटा हो अप्रिल वाला भी था वो सप्ट्म्बर वा लॉक्डाउन था उतना मौका नहीं मिला होगा तो 2021 आपका फर्स्ट आपने क्वालिफाई नहीं किया सेकेंड वाले में आप अपियर हुए अप्रिल वाला की नौंबर वाला अप्रिल वाला सर डोजार इकीस है तो इसके बाद फिर क्या नौंबर वाला भी दिया आपने दोजार एकीस अच्छा एज फाइनली आपके ओबर हो गई हाँ चांसेस कहीं मिस हुए आपके ना जैसे कि सब्सक्राइब कर दोनों मौके तो आप दे ही नहीं पाए अब जो भी कारण था तैयारी नहीं थी जनकारी का भाव था हाँ मैं समझ रहा हूं और इसलिए लोगों को अवेर करता रहता हूं कि आपको बहुत जल्दी हो जाना चाहिए तो 2022 आप अपरिल के लिए नॉंबर के इलिजिबल रहे 2020 अपरिल का क्या मसला है और अपको योगेश इसलिए इतना सबूर नहीं था इसलिए कॉलेज में अडमिशन नहीं किया इसलिए अंडिय के बाद आर्मी नहीं विए अंदर सी ग्रेजिएशन कंपलेट करने का सुचा है योगेश ग्रेजिएशन जैसी चीज बच्छा आप नहीं रोक सकते हैं 2020 गैप किया आपने 2021 गैप किया आपने 2022 चल रहा है बच्छा यह यह थोड़ा सा जैसे अपने यहां सस्ते सस्ते कॉलेज होते हैं यूपी में बिहार में उधर नहीं होते हो इसे अचा तो एंजिनेरिंग लेटे आप यह ले लेते भी ले लेते भी कॉम ले लेते बच्छा आप नहीं कर सकते हो आप समझो बात को कल को इस चीज को जिस्टीफाइब करना भी टफ होगा आपके लिए ना कोई बच्छा कहता है कि सर अबस प्रिपेरिंग फॉर आइड यह लगती बात बिकिस बिना ग्रेजविशन डिगरी के बच्छा आप अधूरे होते हैं लाइक में तो वह आपको जारी रखना बहुत ज़रूरी होता है एवन मैं अभी आपको सजेश्ट करूंगा कि अभी मतलब कमीशन के लिए आपके पास अपर्चुनिटी इस की लाइन लग जाती बच्छा नॉन कमीशन तो है ही है कमीशन के लिए लाइन लगी होती है आपके पास यह उप्शन था चलो कोई नहीं अभी जो आगे है उसको हम बहतर करने की बात करेंगे नाउ लेट्स कम टू जर्णी कैसा रहा से बने सी बैंगलोर का ओवरल एक्सपिरियंस यह बताएं सब को दूसरा चांस मिल रहा था पूशाफ में मुझे खुद दूसरा चांस मिला वहाँ पर तो फानली जब पूरी जर्णी कंपलीट हुई तो मेडिकल के लिए कब रिपोर्ट किया आपने 3 से अच्टमबर को सर बिदार में था अच्छा बिदार में था तो आप बैंगलोर में ही रुके रहे होंगे नई सर वह बहुत एक्सपेंसिव था तो फिर बैंगलोर से गजरात वापस आ गये थे चलिए बड़िया सेवन डेस का गैप था तो फिर आप दूबारा गए वहां अब मेडिकल देने के लिए यह सब तीन तरिक को मेडिकल की जरनी कैसी रहे और सब ठीक रहे कुछ पॉइंट बने हैं उन्हें काम कर रहे हैं तो कभी डॉक्टर से कुछ सला लिया कुछ मतलब गाइदेंस लिए इस चीश को लेके बच्चा है सब पॉइंट तो ऐसे बने कि डॉक्टर बोल रहे हैं जिनेटिक प्रॉब्लम है अब आप खुछ कर सको अपने हिसाब से तो वह ही है जिनेटिक प्रॉब्लम तो है लेकिन उसके अपने एक स्टैंडर्ड और पैरामीटर है कि सीपी वन है सीपी टू है सीपी थ्री एस्टेज क्या है तो यहां पर आपने जाच कर आई तो क्या स्टैटस निकल गया है बाहर यहां भी उन्हें इतना पता नहीं है कि सीपी वन सीपी टू है बस बोल देते हैं कलर ब्लाइंड नहीं इसमें भी क्राइटेरिया है वच्छा योगस कि अगर लास्टेज पर आप नहीं है तो आपक सब्सक्राइबिलेटी मानी जाती है वहां पर मेरा वहां पर सिर्फ डबल डिजिट में इशू हुआ था थोड़ा बस इसके लिए फिर फाइनल स्टेज का इशू नहीं रहेगा ठीक है इस पैक्ट्स लगाने के लिए सजेशन मिला आपको नई सर्फ क्लेर और इस पैक्ट्स की बात कर रहा हूं चस्मा आप लगा रहे हैं नो सर्फ मुझे विजन क्लियर है सिफ कलर ब्लैंड से के बलब क्लर का इशू आया है ठीक है एक बार मैं यहां पर अब बहुत सी प्लेट क्लियर हो चुकी है मालब सिर्फ अब एक दो प्ल कर लेंगे तो कोई इशू नहीं है आदे पागल भी होते हैं कभी कभी मेडिकल में लगता है ऐसे दुस्मन का रूप लेके बैठे रहते हैं कि थोड़ा भी कुछ पकड़ में बाहर करो कई लोगों को तो मैं देखता हूं कि हरभडाहट में बाहर किया जा रहा है अब बता मालूम नहीं क्या रिपोर्ट बनाती रहती रहती है वो चलता है सिस्टम पूरा का पूरा बश्स एक बार भागाना होता सेकंड टाइम मुले लेंगे कोई दिक्कत की बात नहीं रहती है उनको एक अपना भी दिखाना होता है न हमने कितने मेडिकल कर दिये फिर यह लोग क कर लिए ते भी प्रोसीजर का हिस्सा है एक तरीक इस पार्ट आप प्रोसीजर तो इस तरह से लोग करते हैं चलो ठीक है कोई नहीं बाकि मैं जो आई एक्सपर्ट इधर अपजी सर को बोल दूँगा कि उनका नंबर आपको दे दें एक बार तो आप उनसे भी बात कर लो जो हो जाएगा चलो ठीक है अब थोड़ी से पॉइंट पर आते जैसे आपने का कि एंडिये सपना था फिर फाइनली डिसाइड किया कि चलो एर फोर्स की और चलते हैं तो फाइनली एर फोर्स भी अब सपने की तरह देख रहे हैं कि बस यह उप्सन है चलो सर वेंडिये नहीं दरए में ओफिसर बनना है चलिए आगे इंटरी हैं एसीसी इंटरी आपके पास आएगी एक एर-फोर्स की इनलगपर आपके निकल के आता है तो सारे रास्ते आपके लिए वह सकते हैं चलो फैमली में जब से बताएं सेलेक्शन वगेरा को लेके कैसा माहौल है घर का पहला लड़का है जो गवर्मेंट जॉब में जा रहा है तो एरिया में किसी के पास जॉब ही नहीं है कॉलेज पास ट्वेल्थ पास है बट लगे हुए हैं डाइमंड में सारे के सारे बहुत इसी है अगर आप अनपड भी हो या पड़े लिखे हो कोई फरक नहीं पड जाते हैं महीं नहीं तो आदमी सेट हो जाता है क्या करना है चलो भाई मिली रहे हैं पैसे अगर आगे आप करो कुछ को तो फिर 35-40 तक पहुंच जाती है अच्छा 35 तक सेलरी देते हैं बढ़िया है तो बढ़िया इसलिए सब लग रहा है कि पढ़ाई लिखाई जो है जिस महले में रहते होंगे अधर तो अपना आवास वगयरा भी बन गया होगा वहां पर मतलब सर्थ आवास बोले तो आपका घर भी बन गया होगा सूरत में अच्छा घर जो है ले लिए पीता जी तभी बुलाए आप लोगो पर्मानेंट सेटल होगा यहां पर चलिए तो वो लोग भी कुछ सोचते हैं? फिर सर उन्होंने चीट लिख के दी मेरे अडमिशन फॉर्म बे कि आपका बेटा अगर इस साल सेवेंटी से अप स्कोर नहीं करता है तो मुझे निकाल देंगे और यह हमारे जिम्मेदारी नहीं होगी अब मेरे पापान बहुत रिक्वेस्ट की थी उसकी वेरे से थोड़ा एडमिशन दे दिया मुझे एट बे डोनिशन लिया एडमिशन दिया फिर एट बे महां ग्रेडिशन सिस्टम था सर एक्वाले सबसे वीक स्टूड़न्ट इस पर सेंटेज बी में हुआ और नाइन्थ में एमें हो गया टैंथ में एवन स्कॉर किया स्कॉलर्शिप मिल गई और उसी के बेस पर 11 12 साइंस कंप्रेट किया चालो बहुत बढ़िया किते परसेंटेज रह बोर्ड में बच्चा आज से नाइन्टीवन क्या बात बेरी नाइस स्कॉर यार तो तुम्हें तो कोई भी टॉप कॉलेज मिल जाते तो काफी अच्छा परसेंट में ट्वेल्थ में सेवेंटीफोर हो गया क्योंकि 91 अगर 10 प्लस 2 स्कॉर होता तो मुझे लगता कॉलेज इन्वाइट करता आपको ऐसा है कि अधर ऐसा है हाई स्टेट लेवल की एंजिनेरिंग एंट्रेंस एक्जाम उसको क्रैक करना पड़ता उसके बाद ही जा सकते हैं चालो बढ़ी आए और बस यहीं कहना चाहूंगा योगेश्ट की आप देमर्मिलाइस बिल्कुल ना हो अभी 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 सर को मैं नंबर दूंगो शेर क पारी को कि हां गुजरात स्टेट गवर्मेंट में कोई जॉब मिल जाए लेकिन एक बार को सोचो कि फौच की कोई नौकरी सोचता हो तो मुझे रगता ऐसे बहुत कम लोग है आपका क्या कहना है सर यहां कोचिंग भी निए एंडी एरफोर्स नेवी की कोचिंग ने मिलेगी पूरे से सुरत स्टेट में सारे डाइमंड में चले जा रहे हैं तो कहां से जो है फौज उन्हें नजर आई गया यह तो आराम पसंद वाला काम हो गया बैट जो आराम से डाइमंड घिसते रह और तो गाव में बैसिकली वहां पर वहां की लोकल लेंगविज बोली जाती हो गेश की हिंदी में बात करते हैं लोग अचा मतलब गुजराती बोलते लोग तो मैं अभी आपको नंबर सेर करा दूंगा योगेश मेरी तरफ से आपको बहुत-बहुत सुपकामना यह बच् करेंके बहुत साले गुजरात के बच्चे के वीडियो देखेंगे एवन सूरत के बच्चे देखेंगे वीडियो इसपार्ज आपको मैं यह चाइल्ड और और है एक अपना अलग स्टैंडर्ड तो हमाही तरफ से बहुत-बहुत सूपकामना है आपको आपके ममी पापआ क को यह बहुत सारी सुपकामना है बच्छा एंड बीकिस मैं महसूस कर सकता हूं कितना स्ट्रगल करके उन्होंने आप सब को पाला पोशा है बड़ा किया है हर परिस्थिती में तो आपको उनको रिवार्ड दे रहें और यह सफलता ही उनके लिए बड़ा सब्सक्राइब करें तो एक बाप फिर से मैं तवसे बहुत बहुत सब कामने नंबर में सेयर करा दूंगा इसटोक मंस ट्रीक बच्छा चालिये थैंक यू सो मच और बिश्यू लॉट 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 फर अपकमिंग अनौन पर